Hello everyone, this is Nikhil. आज मैं जो आपके लिए मूवी लेकर आया हूँ उस मूवी का नाम है नेक्स्ट जनरेशन। मूवी शुरू करने से पहले एक आवश्यक सूचना जो मैं आप लोगों तक पहुंचाना चाहता हूँ। अगर आप नए हैं और आपको मूवीज एक्सप्लेनेशन देखना पसंद है तो हमारी इस यूट्यूब फैमिली में मैं आपका स्वागत करता हूँ। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी इस यूट्यूब फैमिली का एक बहुत ही अहम हिस्सा बने। तो शुरू करते हैं इस मूवी की कहानी। इस मूवी की शुरुआत होती है एक बहुत ही हाईटेक रोबोटिक सिटी से, जहां पर गाड़ियां भी ऑटोमेटिक चलती है, ऑफिस भी रोबोट साफ करता है और यहां तक कि पूरा का पूरा डिफेंस सिस्टम भी रोबोटिक ही होता है। इस सिटी में हर इंसान के पास में एक अपना रोबोट होता है जिसे क्यू रोबोट बोला जाता है। यानी कि यहाँ पर इंसान खुद पर से ज़्यादा रोबोट पर ज़्यादा डिपेंड करता है। मूवी आगे बढ़ती है और हम देखते हैं इस मूवी की मेन कैरेक्टर मे को, जो कि अपनी मदर के साथ रोबोट की सिक्स्थ जनरेशन के लॉन्च में जा रही होती है। मे को रोबोट्स बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते, लेकिन उसकी माँ रोबोट के बिना एक दिन भी नहीं गुजारती और यही बात मे को अपनी माँ से दूर कर देती है। अब नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं मे अपनी माँ के साथ में नेक्स्ट जनरेशन के लॉन्च में पहुंचती है, जहां जाकर हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग इस लॉन्च के अंदर आए हुए होते हैं। मे को वहां पर आकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, इसलिए वह अपनी माँ को बोलती है कि क्या वह स्टेडियम में गेम देखने को जाए, लेकिन उसकी माँ नए रोबोट के फीचर्स देखने में बहुत ज़्यादा बिजी होती है, इसलिए वह अपनी माँ को बिना बताए वहां से चली जाती है। अब यहाँ पर पूरे इवेंट की सिक्योरिटी रोबोट संभाल रहे होते हैं, इसलिए वह मे को ट्रैक कर लेते हैं और उसे वापस अपनी माँ के पास जाने को बोलते हैं, क्योंकि यहाँ का रूल होता है कि कोई भी अपने माँ बाप से दूर नहीं रहेगा। लेकिन मैं उस रोबोट की बात नहीं मानती और उसी पर चढ़कर मैच देखने चली जाती है, लेकिन रोबोट उसका वेट सह नहीं पाता और क्रैश होकर नीचे गिरने लगता है। नीचे गिरने पर एक दूसरा सिक्योरिटी रोबोट मे को वापस से उसकी माँ के पास जाने को बोलता है, लेकिन मे उसका ध्यान भटकाकर वहां से भी भाग जाती है। मे रोबोट्स के ट्रेवल करने वाले इंटरनल नेटवर्क में एंटर कर जाती है और समहाउ बिना जाने सीधा एक साइंटिस्ट के ऑफिस में पहुंच जाती है, जिसका नाम होता है डॉक्टर अल्फ्रेडो। मे डॉक्टर की बातें सुन रही होती है जब डॉक्टर अपने असिस्टेंट रोबोट को बता रहा होता है कि ये जो रोबोट इसने बनाया है ये बहुत ही स्पेशल रोबोट है और यह उसका सेवेंटी सेवनवा इन्वेंशन है। ये रोबोट अब तक के बने हुए सभी जनरेशन से बेस्ट है। तो दोस्तों, इस सीक्रेट रोबोट का नाम मैं हीरो रोबोट रखने वाला हूँ, क्योंकि ये रोबोट आने वाले एक्सप्लेनेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है। अब डॉक्टर यहाँ से चला जाता है क्योंकि उसका असिस्टेंट रोबोट उसे बार बार होने वाले लॉन्च की याद दिला रहा था। वहां से जाने पर मैं उस सीक्रेट रोबोट को यानी कि हमारे हीरो रोबोट को देखती है। पहले तो वह वहां से जा रही होती है, लेकिन उसे उस रोबोट में कुछ खास दिखता है और वह उसके पास में जाती है। जैसे ही वह उस हीरो रोबोट के करीब जाती है, वह वहां के ऑटोमेशन सिस्टम को एक्टिवेट कर देती है और वह पूरा का पूरा सिस्टम हमारे हीरो रोबोट को कंस्ट्रक्ट करने में लग जाता है। कंस्ट्रक्ट होने के बाद में जैसे ही वो रोबोट एक्टिवेट होता है तो वह सबसे पहले मे को देखता है और मे को फॉलो करने लगता है, लेकिन मे को रोबोट्स पसंद नहीं होते तो वह उसे स्टूपिड रोबोट बताकर वहीं रुकने को बोलती है, लेकिन वह रोबोट फिर भी मे को फॉलो करने लगता है।
इसी बीच वहां पर सिक्योरिटी वाला रोबोट आ जाता है और मे को जबरदस्ती पकड़कर ले जाता है। जबरदस्ती की वजह से मे का बैग वहीं पर छूट जाता है और वह जोर जोर से चिल्ला रही होती है कि मेरा बैग अंदर छूट गया है, जो कि हीरो रोबोट ट्रैक कर लेता है। फिर सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं इस लॉन्च और इस कंपनी के मालिक जस्टिन पिन को, जो कि यहाँ पर आए सभी लोगों को नए जनरेशन के रोबोट के बारे में बता रहा होता है और लॉन्च के एंड में सभी लोगों को सिक्स्थ जनरेशन का नया रोबोट गिफ्ट कर देता है। इसके बाद जस्टिन सीधा प्रोडक्शन लाइन में आ जाता है, जहां पर डॉक्टर अल्फ्रेडो बैठकर जनरेशन सिक्स की प्रोग्राम में कुछ चेंज कर रहे होते हैं, लेकिन उन्हें एक्सेस नहीं मिलता, जिसकी वजह से वह अपने दोस्त जस्टिन को बोलते हैं कि हमें अभी इस लॉन्च को रोक देना चाहिए क्योंकि अभी भी जनरेशन सिक्स की पूरी तरीके से टेस्टिंग नहीं हो पाई है, जिसकी वजह से लोगों की सेफ्टी को खतरा हो सकता है। लेकिन जस्टिन उसकी बात को इग्नोर कर जाता है और उसे अभी की अभी इसी लॉन्च को करने को बोलता है। अल्फ्रेडो को अभी भी इसमें कुछ गड़बड़ लग रही थी, इसलिए वह वापस अपने ऑफिस में आ रहा होता है। तभी उसका असिस्टेंट रोबोट उसे आकर ये खबर सुनाता है कि उसका हीरो रोबोट उसकी लैब से भाग गया है। ये सुनकर डॉक्टर शॉक्ड हो जाता है और वह जल्दी से भागकर जब लैब में आकर देखता है तो वहां से हीरो रोबोट तब तक जा चुका होता है। हीरो रोबोट मे के उस बैग को उस तक पहुंचाने के लिए वहां से निकल जाता है, लेकिन तभी एक सिक्योरिटी वाला उसे रोकता है। लेकिन हीरो रोबोट बहुत ही एडवांस होता है और वह उस अपने वेपन से उसे डिस्ट्रॉय कर देता है और मे को उसकी माँ के साथ कार में जाते हुए देख उनका पीछा करने लगता है। लेकिन सिक्योरिटी रोबोट के डिस्ट्रॉय होने पर यह खबर सारे रोबोट्स में पहुंच जाती है और सभी के सभी रोबोट हीरो रोबोट के पीछे पड़ जाते हैं और नंबर्स में बहुत ज़्यादा होने के कारण हीरो रोबोट उनसे हार जाता है और वहीं ब्रिज से नीचे गिर जाता है। रोबोट्स के साथ हुई फाइट के कारण उसकी कोर मेमोरी में एक एरर आ जाता है, जिसकी वजह से हीरो को अपनी उस कोर मेमोरी को अपने अंदर से निकालना पड़ता है। अब वह वापस से मे का बैग उठाकर उसे ढूंढने के लिए निकल जाता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं डॉक्टर अल्फ्रेडो का असिस्टेंट रोबोट उस सीन को इन्वेस्टिगेट करने आता है और वहां पर से उसको हीरो रोबोट की कोर मेमोरी मिलती है, जिसे वह लेकर वापस से डॉक्टर के पास में आ जाता है। इधर जस्टिन को भी पता चल जाता है कि डॉक्टर ने उससे छुपकर एक सीक्रेट रोबोट बनाया है, जिसकी वजह से वह डॉक्टर को धमकाता है कि उसे अब जनरेशन सिक्स पे ही फोकस करना है। तभी वह जनरेशन सिक्स के एक रोबोट को अपने आप ब्लास्ट होने का फीचर भी दिखाता है, जिसमें हमें पता चलता है कि रोबोट को इंस्ट्रक्ट किया जा सकता है, जिससे वह किसी भी इंसान के पास जाकर ब्लास्ट हो सकता है। इधर हीरो रोबोट भी फाइनली मे के घर पहुंच जाता है, जिसे देखकर मैं बहुत गुस्सा होती है और वह उसे बोलती है कि तुम आखिर मेरा पीछा करते हुए यहाँ पर क्यों पहुंच गए। तभी वह मे को उसका बैग देता है, जिसे देखकर मैं शॉक्ड हो जाती है कि कभी भी किसी रोबोट ने ऐसा नहीं किया। हीरो में ऐसे इमोशंस की वजह से मैं उसे अपने गैरेज में रहने को बोल देती है। वहीं हमें पता चलता है कि हीरो अभी सिर्फ अपनी करंट मेमोरी पर काम कर रहा होता है, जो कि ह्यूमंस के इमोशंस को कैप्चर करती है। वह जितना ज़्यादा ह्यूमंस के साथ में रहेगा उसकी मेमोरी उतनी फिल होती जाएगी, जिसकी वजह से उसकी फंक्शनैलिटी में रुकावट आ सकती है, इसलिए उसे उसकी इस मेमोरी को बार बार डिलीट करना पड़ता है। हीरो मे के साथ बहुत इंजॉय कर रहा होता है, जिसकी हर एक मेमोरी उसकी करंट मेमोरी में सेव होती जाती है। मे हीरो के साथ मिलकर और दूसरे रोबोट को डिस्ट्रॉय करती जाती है।
दोनों काफ़ी इंजॉय कर रहे होते हैं। तभी सीन शिफ्ट होता है जस्टिन के इंटरव्यू पर, जहां पर इंटरव्यूअर जस्टिन को वह क्लिप दिखाता है जिसमें रोबोट सभी दूसरे रोबोटों को मार रहा होता है, जिसे देखकर जस्टिन शॉक्ड हो जाता है क्योंकि उसे तो लगा था कि डॉक्टर अल्फ्रेडो ने अपने उस रोबोट को ख़त्म कर दिया है। वापस आकर वह सीधा डॉक्टर अल्फ्रेडो को उसी क्यूब बॉट की प्रोडक्शन यूनिट में ले जाता है और वहां ले जाकर उसको बांध देता है। जस्टिन डॉक्टर को पिछली बार की तरह जनरेशन सिक्स के साथ में ब्लास्ट करने वाला होता है, लेकिन तभी डॉक्टर उसे बोलता है कि मुझे एक चांस और दो, मैं सभी क्यूबॉट्स को यूज़ करते हुए उस हीरो रोबोट तक पहुंच सकता हूं। पहले तो जस्टिन उसकी बात नहीं मानता, लेकिन कुछ सोचने के बाद में वह डॉक्टर को एक चांस दे देता है। अब डॉक्टर भी सभी क्यूबॉट्स के वीडियो फीड को यूज़ करते हुए अपने उस सीक्रेट रोबोट को ढूंढने लग जाता है। तभी उसे पता लगता है कि सीक्रेट रोबोट ये सब अकेला नहीं कर रहा होता है, उसके साथ में मे भी होती है और वह मे की लोकेशन ट्रेस कर लेता है। इधर मे के साथ में बहुत ज़्यादा वक्त स्पेंड करने की वजह से हीरो की सत्तानवे परसेंट करंट मेमोरी भर जाती है और वह ये डिसाइड कर रहा होता है कि उसे कौन सी मेमोरी डिलीट करनी चाहिए। लेकिन मे के साथ में इतना समय बिताने के कारण उसे मे से प्यार हो जाता है और वह मे की एक भी मेमोरी को डिलीट नहीं करना चाहता था, इसलिए वह अपने कोर प्रोग्रामिंग के वेपन सिस्टम को ही डिलीट कर देता है, जिससे उसकी काफ़ी मेमोरी खाली हो जाती है। यह देखकर वह बहुत खुश होता है क्योंकि अब और भी समय वह मे के साथ स्पेंड कर सकता है। लेकिन नेक्स्ट सीन में अब देखते हैं जब मे घर वापस आती है तो घर पर डॉक्टर अल्फ्रेडो भी पहुंच जाता है और मे की माँ को मे की सारी सच्चाई पता चल जाती है कि उसके पास में एक सीक्रेट रोबोट है। वह मे को उस रोबोट को बुलाने के लिए बोलती है और तभी वापस से अल्फ्रेडो उस रोबोट से मिलता है। वह उन सबको बताता है कि उसने ये रोबोट सभी ह्यूमंस को प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया था। जनरेशन सिक्स में कुछ प्रॉब्लम है और सभी ह्यूमंस के साथ में बहुत बुरा होने वाला है। डॉक्टर उन सबको जस्टिन की सारी सच्चाई बताने वाला होता है। तभी वहां पर जस्टिन अपने रोबोट एरिस के साथ में आ जाता है। जस्टिन खुद ये बात एडमिट करता है कि उसका ये प्लान है कि वह धीरे धीरे सभी ह्यूमन काइंड को खत्म कर देगा ताकि इस जगह पर सिर्फ रोबोट का राज हो। और ऐसा कहकर एरिस सीधा हीरो पर हमला कर देता है। हीरो मे और उसकी माँ को बचाने के लिए एरिस से फाइट करने लगता है। दोनों के बीच में एक बहुत ही शानदार फाइट होती है। तभी मे हीरो को अपने ब्लास्टर यूज करने को बोलती है, लेकिन तभी वह उसे बोलता है कि उसने अपने वेपन के अपडेट को डिलीट कर दिया है, अब वह किसी को भी ब्लास्ट नहीं कर सकता। हीरो सिर्फ अपने आप को, अपनी बॉडी और मे को बचाने की कोशिश कर रहा था। वह एरिस पर अटैक नहीं कर पा रहा था क्योंकि एरिस दिखने में बहुत ही बड़ा और ताकतवर भी था। इसी बीच मौका पाकर जस्टिन मे की माँ को पकड़कर अपने साथ में ले जाता है और हीरो भी मे को एरिस के ब्लास्ट से बचाकर अंडरग्राउंड पाइपलाइन में ले आता है। वहां आकर मे हीरो पर बहुत गुस्सा करती है कि तुमने अपने वेपन सिस्टम यूज क्यों नहीं किए, तो हीरो उसे बताता है कि मैंने अपना वेपन कंट्रोल सिस्टम का अपडेट डिलीट कर दिया है, मुझे तुम्हारी मेमोरीज और अपने वेपन सिस्टम के अपडेट में से किसी एक को चुनना था, मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता था, इसलिए मैंने तुम्हारी मेमोरीज को चुना। ये सुनकर मैं बहुत गुस्सा होती है और उसे बोलती है कि तुम्हारी इस बेवकूफ़ी की वजह से जस्टिन मेरी माँ को उठाकर ले गया है, मुझे तुमसे कोई भी दोस्ती नहीं रखनी, तुम मुझे छोड़कर चले जाओ। ऐसा कहकर वह गुस्से में वहां से चली जाती है।
मैं खुद ही अपनी माँ को बचाने के लिए जस्टिन के ऑफिस पहुंच जाती है। हीरो जानता था कि मैं अपनी माँ को बचाने के लिए यहाँ पर जरूर आएगी, इसलिए उसे बचाने के लिए वह खुद भी वहाँ पर आ जाता है। तभी उन पर बहुत सारे रोबोट अटैक कर देते हैं, जिसमें उन दोनों को रियलाइज होता है कि वे दोनों मिलकर ही मे की माँ को छुड़ा सकते हैं। तभी दोनों के दोनों आगे बढ़ते हैं। तभी उन्हें वहाँ पर डॉक्टर अल्फ्रेडो मिलता है। मैं डॉक्टर अल्फ्रेडो से पूछती है कि आखिर उसकी माँ कहाँ है, तो अल्फ्रेडो उसे बताता है कि इन सब के पीछे जस्टिन का रोबोट एरीज है, ये सारा ट्रैप उसी ने बनाया है। उन दोनों के बीच में बातें चली रही होती है। तभी वहां पर जस्टिन और एरीज भी आ जाता है। डॉक्टर जस्टिन को समझाने की कोशिश करता है कि वह ये सब रोक दे, लेकिन उसके पास आते ही वह डॉक्टर को अपनी स्पेशल गन से मार देता है। हीरो को जस्टिन के इंटेंशंस पता चल जाते हैं, इसलिए वह उसे लेकर बाहर विंडो से जंप कर जाता है और साथ में मैं भी अपने डॉग के साथ में एक रोबोट के सहारे विंडो से कूद जाती है। वे सभी नीचे होने वाले एक रोबोटिक मैच के मैदान में आके गिरते हैं, जहां पर सभी लोग मैच को एंजॉय कर रहे होते हैं। और तभी वहां पर एरीज और हीरो के बीच में फाइट शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से एक कैमरा टूट जाता है और मे को उसकी माँ कैमरे के थ्रू दिख जाती है। और इस तरह मे फाइनली अपनी माँ तक पहुंच के उनको बचा लेती है। लेकिन तभी जस्टिन भी वहां पर आ जाता है। जस्टिन मे और उसकी माँ को वहां से भागने नहीं देता और अपना पूरा प्लान उन दोनों को बता देता है कि कैसे वह सबको मारने वाला है। ये सब मैं उस कैमरे के थ्रू शूट कर रही थी, यानी कि ये सब लाइव चल रहा था और सारे लोग उन दोनों का कन्वर्सेशन लाइव सुन रहे थे। दोनों के बीच में फाइट फिर से शुरू हो जाती है। तभी मेरे को पता चलता है कि जस्टिन एक इंसान नहीं बल्कि एक रोबोट है जो कि एरिस से जुड़ा हुआ है। अपनी सच्चाई सबके सामने आते हुए देख जस्टिन खुद एक्सेप्ट कर लेता है कि उसी ने जस्टिन को मारा है और उसकी बॉडी पर कब्जा कर लिया था, क्योंकि उसने उसे कहा था कि मैं एक परफेक्ट रोबोट हूँ, अब जाके दुनिया को परफेक्ट बनाऊं। सभी लोग ये देखकर बहुत शॉक्ड हो जाते हैं और इधर उधर भागने लगते हैं। सभी लोगों को भागते हुए देख एरिस समझ जाता है कि यही वक्त है कि सभी क्यूबॉट्स को बॉम्ब में कन्वर्ट कर दिया जाए और वह एक सिग्नल देता है जिससे सभी के सभी क्यूबॉट्स बॉम्ब में कन्वर्ट होकर फटने लग जाते हैं। मे भी सभी लोगों को स्टेडियम से बाहर निकालने में मदद करने लग जाती है। तभी हम देखते हैं एरिस अपना एक अपग्रेड मंगवाता है। अपग्रेड होने के बाद में वह और भी शक्तिशाली और ताकतवर हो जाता है। हीरो अब एरिस से मार खा रहा था और उससे हारने लग रहा था। तभी मे को जस्टिन पकड़ लेता है और मे को मुसीबत में देखकर वह अपने पूरे सिस्टम को रीसेट मार देता है, जिससे उसके वेपन वापस आ जाते हैं। लेकिन इसी के साथ ही उसकी मेमोरीज भी डिलीट होने लगती है। अब हीरो यहाँ पर वेपनाइज्ड हो चुका था, इसलिए वह एक एक करके सबकी बैंड बजाना शुरू कर देता है। उसके अपग्रेड्स के आगे एक भी क्यूबोट टिक नहीं पाता और धीरे धीरे सारे क्यूबोट खत्म हो जाते हैं। एरीज और हीरो के अंदर बहुत ही खतरनाक फाइट होती है, लेकिन लास्ट में हीरो एरीज को मारने में सक्सेस हो जाता है और उसी वक्त उसकी सारी मेमोरीज भी डिलीट हो जाती है और वह वापस से रीसेट हो जाता है।
मैं उसके पास उसे एक्टिवेट करने के लिए वापस आती है, लेकिन तभी वहां पर जस्टिन आ जाता है। जस्टिन अभी मरा नहीं होता क्योंकि एरिस अभी भी जिंदा होता है और लास्ट में मैं एरिस को मारकर जस्टिन को भी खत्म कर देती है। मैं इस वक्त बहुत इमोशनल हो जाती है क्योंकि उसे जिंदगी में जो रोबोट मिला था अब वह नहीं रहा। लेकिन रीसेट होने के बाद में हीरो वापस से ऑन होता है और जब वह मे को नहीं पहचानता तो इससे मे बहुत ज़्यादा दुखी हो जाती है। कहानी आगे बढ़ती है और सभी इंसान रोबोट के बिना जीना सीख लेते हैं। इसी के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म होती है। आपको इस मूवी का एक्सप्लेनेशन कैसा लगा कमेंट करके जरूर बतावें और अगर अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। यहाँ पर मैं ऐसे ही शानदार sci-fi, एडवेंचर और रोमांटिक मूवीज का मिक्सचर लाता रहता हूँ। मिलते हैं एक नई मूवी के साथ में, तब तक के लिए बी सेफ बी हेल्दी।